चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको नए वीडियो की सूचनाएं मिलती रहें। जय संतोषी मां दोस्तों, आपका स्वागत है। आइए जानें आज आपकी राशियों का हाल, आपका दिन कैसा रहेगा। शुरुआत करते हैं वृषभ राशि से। 4 जुलाई 2024 दिन गुरुवार। अगर कुछ लोग आपको नहीं समझ पा रहे हैं तो उन्हें हर काम समझाने में अपना समय और ऊर्जा व्यर्थ न करें, क्योंकि वे कभी नहीं समझेंगे। आप काफी व्यस्त रहेंगे, लेकिन आने वाली आवश्यकताओं के कारण पुरानी योजनाओं में भी कुछ परिवर्तन करने पड़ सकते हैं। स्थिति की मांग के अनुसार काम करें। किसी यात्रा से आप अपने आध्यात्मिक केंद्र से जुड़ा हुआ महसूस करेंगे और अच्छी यादों को पुनर्जीवित कर सकेंगे। माता-पिता या बच्चों को अभी आपकी देखभाल की जरूरत हो सकती है, इसलिए आज घरेलू कामों पर ध्यान दें ताकि घर में शांति बनी रहे और भविष्य में सौभाग्य आपके साथ हो। कार्यभार और प्रतिबद्धताओं से आज आपको राहत मिलेगी। कुछ नजदीकी लोग हमेशा आपको प्रेरित करते हैं। पुराने संपर्क और संबंध भी आपकी मदद कर सकते हैं। केवल उन्हीं कार्यों पर ध्यान दें जो आप करना चाहते हैं। सफलता दुनिया को हमारा परिचय कराती है और असफलता हमें दुनिया का परिचय कराती है। बाहर का भोजन न करें, नहीं तो सेहत खराब हो सकती है। आज केवल बैठे रहने के बजाय कुछ ऐसा करें जिससे आपकी आय में वृद्धि हो सके। परिवार के सदस्य आपके दृष्टिकोण का समर्थन करेंगे। अपने साथी के साथ बाहर जाते समय सही तरह से व्यवहार करें। नई चीजें सीखने की आपकी लालसा प्रशंसनीय है। आज आप खाली समय में उन कार्यों को करेंगे जिनके बारे में आप अक्सर सोचते हैं लेकिन कर नहीं पाते। जीवन साथी के किसी अनपेक्षित काम की वजह से आपकी योजनाएं बिगड़ सकती हैं, लेकिन फिर भी आपको लगेगा कि जो होता है अच्छे के लिए होता है। कोई रुका हुआ काम पूरा होगा और आप कई गतिविधियों में व्यस्त रहेंगे। साथ ही आपका सामाजिक दायरा भी बढ़ेगा। प्रतिष्ठित लोगों से मुलाकात होगी और कुछ बेहतरीन जानकारियां भी मिलेंगी। लोगों से बातचीत करते समय अपने गुस्से को नियंत्रित रखें। सही लोगों के साथ जुड़ने के बाद भी गलत बातों पर ध्यान देने से आपका नुकसान हो सकता है। बेकार की बातों के कारण स्वभाव में नकारात्मकता बढ़ेगी और पैसों से संबंधित नुकसान हो सकता है। असफलता के कारण थोड़ी निराशा हो सकती है। अगर प्रयास किए जाए तो यह मौका आपको फिर से मिल सकता है। साथी के साथ बातचीत करते समय एक दूसरे के दृष्टिकोण का ध्यान रखना होगा। शरीर को हाइड्रेट रखने में असुविधा हो सकती है, सावधानी बरतें। आज आप किसी भी काम की जिम्मेदारी लेने से बचने की कोशिश कर सकते हैं। आपके सोचे समझे कार्य पूरे होंगे। आपका नया घर या मकान देखने का सपना साकार होगा। आप अपने परिवार में किसी सदस्य की सेहत को लेकर चिंतित रह सकते हैं। अपने खान-पान पर पूरा ध्यान दें।
माता पिता के आशीर्वाद से आपका कोई अटका हुआ काम भी पूरा हो सकता है। सावधानी किसी समस्या को लेकर परिवार में कुछ चिंताजनक स्थिति बना सकती है। हालांकि आपकी मध्यस्थता में कोई समाधान भी निकल आएगा। इस समय आर्थिक स्थिति कुछ सामान्य रहेगी। समय को शांति के साथ बिताएं। बात करते हैं प्रेम जीवन की। आप हाल फिलहाल अपने जीवन में हर प्रकार के संबंधों को लेकर उदासीन रहे हैं, लेकिन आपको समय रहते इनमें आई दूरियों को कम करने के लिए कदम उठाने चाहिए। आपके कठिन समय में आपके साथी ने आपका काफी साथ दिया है, लेकिन आप उत्साह के साथ उनका साथ नहीं दे पाए हैं और केवल अपने साथी की कमियां ढूंढने में लगे रहे हैं। आपने अभी तक इस बात पर ध्यान नहीं दिया है कि उन्होंने स्वयं में कितना सुधार किया है। आज उस खास समय का आनंद लें जिसने आपके जीवन में खुशियां भरी हैं। रोमांस को जीवंत बनाए रखने के लिए आपकी पहल जरूरी है। आप उन लोगों के साथ रहना चाहते हैं जिनके साथ आप सहज महसूस करते हैं। घर की मरम्मत या नवीनीकरण भी इस समय आवश्यक है। अपनी रोजमर्रा की जिंदगी से कुछ समय निकालें और उन लोगों का ख्याल रखें जो आपकी परवाह करते हैं। आपका साथी आपको आकर्षित करता है, आपको उत्तेजित करता है और आप उनसे दिल से प्रेम करते हैं। आज आप दोनों एक साथ बेहतरीन समय बिताएंगे। नए रिश्तों की शुरुआत के लिए आज का दिन अच्छा है। बात करते हैं करियर की। यह समय उन लोगों के लिए बेहतर है जो शांति की तलाश में हैं। अभी अपने करियर और अपनी मां या मां जैसी किसी महिला का विशेष ध्यान रखें। मिट्टी या पानी से जुड़े कार्य आपको संतुष्टि और धन दोनों प्रदान करेंगे। घर की मरम्मत, नवीनीकरण या अन्य घरेलू मामले आपको व्यस्त रखेंगे। प्रतिबद्धताएं आपको व्यस्त रखेंगी। ऐसे में अपने लिए समय निकालें। अपने खाली समय का सदुपयोग करें और अपने शौक को पूरा करें। आपका कोई अच्छा दोस्त या रिश्तेदार जीवन के हर चरण में आपकी सहायता करेगा। किसी पर निर्भर न रहें और याद रखें कि जब तक आप असफल नहीं होते तब तक सफलता का महत्व नहीं जान पाएंगे। आपके कार्यस्थल पर तनाव का माहौल है। यह तनाव आपकी वजह से नहीं बल्कि व्यापार में कुछ बड़े नुकसान की वजह से हो सकता है। अपने आप में नकारात्मक ऊर्जा न भरें, बल्कि इसके बजाय नकारात्मक विचारों की इस लहर में फंसे हुए सभी लोगों को प्रेरित करने का प्रयास करें। आपके खर्चों का प्रबंधन करने के लिए विभिन्न स्रोतों से आवश्यक धन की प्राप्ति भी होगी। कारोबारी मामलों में अचानक ही कुछ गतिविधियां होंगी और स्थान परिवर्तन की संभावना है। संपत्ति की खरीद बिक्री से जुड़े मामलों में नुकसान हो सकता है, इसलिए इन गतिविधियों को आज टालें। आय को बढ़िया बनाए रखने की कोशिश करें क्योंकि परेशानी होने की संभावना है।
कार्यस्थल पर आपको महत्व मिलेगा और अधिकारी प्रसन्न रहेंगे। विवादित मामलों में आपका पक्ष मजबूत होगा और दोपहर में कोई बड़ा काम भी हो सकता है। निवेश से लाभ मिलेगा और नौकरी में आपका प्रदर्शन उत्कृष्ट रहेगा। सेहत की बात करें तो आप अच्छा महसूस करेंगे, लेकिन यह बिल्कुल स्वाभाविक है क्योंकि आप पिछले कई दिनों से बहुत ही तेज गति से काम कर रहे हैं। आपको अपनी टांगों में थोड़ा बहुत खिंचाव या दर्द महसूस हो सकता है। यह सब अत्यधिक भाग दौड़ का परिणाम है। इसीलिए आज अपनी शक्ति को वापस पाने के लिए खूब आराम करें और अच्छा खाना खाएं। आज के उपाय के रूप में गरीबों को हरी चीजों का दान करें। हरी मूंग का दान करना विशेष रूप से शुभ रहेगा। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।